करो ना में जैसे मैंने रोज जब मैं प्रेस कॉंफेर्ण्स करता हूं मैं बताता हूं कि हमारे जो ऑफर्ट्स हैं वो दो दिशा में हैं एक तो यह की को फैलने से किस तरह से रोका जाए उसमें हम सोशल डिस्टेंसिंग कर रहे हैं और कई सारे और लॉकडाउन चल रहा हैं क दूसरे हम लोगों के efforts हैं कि किस तरह से कोरोना से होने वाली मौतों को रोका जाए कम किया जाए कोरोना अगर किसी को हो भी जाए तो अस्पताल में जाए अपना इलाज कराए और खुशी खुशी अपने घर लोट आए ये हमारा हमेशा effort है तो कुछ दिन पहले मैंने आपको बताया था दस दिन लगबग दस दिन पहले पिछले हफ़ते मंगलवार को हम लोगों को केंद्र सरकार से permission मिली थी कि हम करोना के जो सबसे serious मरीज हैं काफी serious मरीज हैं उन लोगों के ऊपर हम plasma therapy ट्राई करके देख सकते हैं कि उसका उस पे क्या उन पे क्या असर पड़ता है plasma therapy क्या है मैंने पहले भी आपको explain किया था अज फिर से मैं explain कर देता हूँ कि जो patient ठीक हो जाते हैं उनको corona हुआ hospital में admit हुए उसके बाद वो ठीक हो के घर चले गए ऐसे मरीजों के खून के अंदर antibodies बनती हैं जो उन्हें corona से बचाती हैं तो अगर ठीक हुए patient के खून से plasma निकाला जाए वो antibodies निकाली जाए और जो बिमार patient है उसमें डाल दी जाए तो वो बिमार patient भी ठीक हो जाता है इस plasma therapy limited basis पे छोटा trial करने की हमें permission मिली थी कि LNJP hospital के लिए हमें permission मिली थी कि LNJP hospital के जो serious मरीज हैं उनके उपर ये trial करके देखा जा सकता है हमने पिछले कुछ दिनों के अंदर चार मरीजों पे trial करके LNJP के चार मरीजों पे trial करके देखा उसके अभी तक के नतीजे उत्साहवर्दक हैं अच्छे हैं और हमारे साथ डॉक्टर सरीन है आज जो की ILBS हमारा जो दिली सरकार का hospital है उसके head है और इस पूरे की पूरी प सब्सक्राइब रहा मैं डॉक्टर सरीन से कहूंगा कि वो आप सब को बताएंगे हैं जो मुलाना अजाद में हैं डॉक्टर सुरेश डिरेक्टर प्रफेसर और बहुत सीनियर फिजीशन तो हम सब ने मिलकर एक initial planning करी थी और उस planning में ये था कि उस समय तक plasma therapy सिरफ पुराने SARS के मरीजों के लिए या किसी और समय वैसे तो 1901 में डिक्तिरिया के लिए भी ये यूज हुई थी पुरानी therapy है तो हमें लगा कि चुंकी और कोई दवाई कोई वाईरस की दवाई नहीं है या हमारे पास ऐसी दवाई नहीं है कि वाईरस शिरीर में एंटर हो तो उससे हम आगे बढ़ने से रोप सकें तो एक ही therapy थी कि वाईरस को कैसे neutralize करें या उसके side effects कैसे कम करें मैं सिर्फ सिंपल भाशा में समझाओंगा कि इसके तीन phases होते हैं बिमारी के पहला phase है जिसे हम वाईरस phase कहते हैं जिसमें वाईरस शिरीर के अंदर आता है वाईरस बढ़ता जाता है कभी यहाँ आ जाता है कभी कहाँ second phase होता है जिसे pulmonary phase कहते हैं जिसमें lung के अंदर injuries आने लग जाती है और उसके कारण उसको breathing की difficulty, sance की difficulty और third phase जो होता है जिसमें cytokine release होते हैं मतलब शरीर ऐसे सारे चीज़ें प्रोड्यूस करता है कि वाईरस को अपन मार सके तो अगर वो third stage में मरीज आता है तो उसके organ failure की stage हो जाती है, वो late stage हो जाती है, second stage में मरीज आता है जिसमें lung care infection है पर बाकी organs चल रहे हैं उस therapy के अंदर उस stage के अंदर अगर आपन plasma दें तो हम वाईरस को भी कम कर सकते हैं और हम organ failures को बचा सकते हैं, first stage में पकड़ में ही आता है उससे मतलब जैसा CM साब ने का हमें सिरफ prevention और early detection पर है, तो हमें अगर मरीज साथ से 15 दिन के बीच में आए जिसको breathing की difficulty है या सांस किये तो ऐसे व्यक्ति में जिसमें बाकी organ फेल नहीं हो उस समय तक तो ऐसे व्यक्ति में plasma therapy का role हो सकता है, हाँ अभी शुरू में जो हमने मरीज किये हैं, बहुत सारे मरीज की और इस विचार से शुरू में हम लोगों ने trial बहुत केरफुली सोच के शुरू करी और मुझे बहुत खुशी है कि शुरू में चार मरीज में हम लोगों ने अभी उत्साह वर्दक फल देखे हैं और हाँ, आज उमीद है कि दो या तीन मरीज और हमारे जो हैं, जो कि सिक हैं L लेड़ बजे सेंप्ल आए, अभी मुझे लगता है कि बारां बज़ तक उनका वाइरस टेस्ट हो जाएगा और उनके लिए ब्लड भी तयार है, प्लाजमा भी तयार है और हो सकता है आज हम उन लोगों को ठरपी दे सकें और इस ठरपी के बेनेफिट्स काफी हैं, अगर अपने उसको दिया तो वो थर्ड स्टेज जिसे हम साइटोकाइन स्टॉर्म कहते हैं, उस स्टेज पे मरीज ना जाए, जिसमें और उर्गन फेल हो और लंग के इन्फेक्शन जल्दी से करेक्ट हो जाएं, ये एक हमारा में एम है, और ऐसे ठरपी और अभी कोई है नहीं, हमें लगता है कि शुरू के अगर जैसे मान लिजे दस मरीज हमें, बीस मरीज करने हैं, मुझे लगता है कि हमारे मरीज ये दस से पंदरा दिन में कम्प्लीट हो जाएंगे और आपकी दुआएं रहीं, मरीजों की दुआएं नहीं, तो हो सकता है कि हमें लीड ले सकते हैं बता सकते हैं कि हाँ ये थेरपी अच्छी है पर इसमें कई दिक्कतें भी हैं जैसे जिन लोगों को अपना कॉरोना कभी हुआ रिकावर हो गए अभी वो कॉरेंटाइम में हैं घर पे हैं अगर वो लोग बलड देंगे तभी तो हमें एंटिबॉडी मिलेंगी नहीं तो कहां से मिलेंगे तो इस समय हमें उन लोगों की जरुरत है कि अपनी देश भक्ती दिखाएं ये बता हैं जैसे थोड़े दिन पहले एक लड़का था बिलकुल यम और वो आया रात को एड़ बजे और हमें लगा किसी तरह प्लाजमा मिल जाए पर उसको पूरे दिन के बाद प् हमें साथ बजे प्लाजमा मिला चार बजे वो हमें छोड़के चला लिया तो दिन भर मैं डिप्रेस होता रहा पूरी टीम डिप्रेस हो गए कि क्या हमारे हैं ऐसे लोग नहीं हैं जो कि अधर वाइस और गर पे हैं और जिनके अंदर रिकावर हो गए हैं कोरोना से तो भी यह बड़ डोनेशन भी नहीं है यह मान के चली जैसे सीम साथ ने बटाया कि यह बड़ डोनेशन नहीं है यैसे मैं बड़ दे जहा हो मैंने 50-60 बड़ बड़ दे दिया कोई भी मरीज ट्रांस्पिलांट का होता हूँ कोई बिमार होता सब से पहले जाके صुबह 8 होजे हम ब्लड देने के बाद हमें तीन महीने वेट करना पड़ता है तुबारा देने के लिए पर प्लाजमा के अंदर, उसमें जैसे आपने कभी देखा हो डेंगू के लिए बागी ब्लड वापिस अंदर आजाता है, तो उसी तरीके से प्लाजमा फरेसिस में एक मशीन होती है, तो तीन महीने तक नहीं दे सकते हैं दूसरी एक बात है कि अगर आप ब्लड देते हैं तो आपकी हीमोगलोबिन चेक होता है वेट है इसकी वेंस हैं कोई सिम्टम्स नहीं है पूरा चेक करके डोनर की सुरक्षा जादा जरूरी है फिर ऐसे वक्ति अगर डोनेट करेगा और फिर हम पूरा ध्यान रखते हैं तो मैं चाहूंगा कि आप से अपील भी करूंगा और हमारे पॉल मरीज मरीज बहुत हैं अबीबी कम से कम दो दरजन मरीज हैं LNH में जिनको हो सकता है जरूरत हो तो आप लोग अगराएं हमें डोनेशन दे हम मरीज के ऊपर पूरी जी जान से हमारी टीम जह है पूरी जी जान से लग करके उनको सुपरवाइज करेगी उनको प्लाजमा य से नहीं हम लोग अफोर्ड नहीं कर सकते हैं कंट्री अफोर्ड नहीं कर सकता तो इसलिए प्लाज्मा थेरपी कंपरेटिवली ओल्मोस्ट इनेक्सपेंसिव तो मुझे लगता है और नेक्स दस दिन में मुझे लगता अग्ली बाग फिर हम बैटर रिजर्ट्स पता हैं बलकि उठके बैटके नाश्ता कर रहे हैं वही आदमी जो वेंटिलेटर पर जाने की इस्तिती में हो सकता था वो बैटर है और चुट्टी मिलने के आसार हैं इस हफते के अंदर चुट्टी मिल जाए इसी उम्मीद है और बाकी दो जिनको चड़ा है वो अभी तक कोई णि रेक्शन नहीं प्लाज्मा में रिक्शन हो सकती । आप किसी को बलत चड़ाएं तो किसी को प्लंट से रियक्शन होती उससे ज्यादा रियक्शन नहीं हुसकती और वो भी नाजह रखते तो अभी तक चारों बहुत अच्छे हैं और एक को आज सुबर डेड़ बज़े खताम हुआ प्लाजमा वो भी ठीक है तो अभी मेरे पास जो अस्पताल से डीटेल्ज हैं चार जो मरीज थे उसमें से दो मरीजों को मंगलवार को प्लाजमा दिया गया था तो आज तीन दिन हो गए वने प्लाजमा दियो वे वो दोनों ICU में थे और मुझे LNJP के मेडिकल डिरेक्टर जो है उन्होंने बताया है कि शायद आज उनको ICU से निकाल के वार्ड में शिफ्ट कर दिया जाएगा पहले उनके तब्यात बहुत ज़्यादा खराब थी टेक्निकल टर्म्स में अगर हम देखें तो पहले पेशेंट का रेस्पिरेटरी रेट याने के सांस लेने का रेट एक तीस था पंदरा होना चाहिए तीस था तीस बहुत ज़्यादा माना जाता है ओक्सीजन सैचुरेशन लेवल उनका 85% था ये 95% होना चाहिए ये भी बताते हैं बहुत सीरियस होता है तो ये दोनों चीजे बहुत सीरियस थी प्लाजमा देने के बाद अब उनका रेस्पिरेटरी रेट 20 हो गया है और उक्सीजन सैचुरेशन 98% हो गया है इसी तरह का improvement चारों मरीजों में देखने को मिला है जिसमें उनका respiratory rate और oxygen saturation level इंप्रूव हो गया है तो मंगलवार को जो दो patients ICU में थे और काफी serious हालत में थे आज उन्हें शाहिद ICU से छुट्टी मिल जाएगी और जो दो patients हैं बाकि उनको कल दिया गया है plasma और अभी 24 घंटे में उन्होंने काफी अच्छे results दिखाए हैं और उमीद है कि ये भी काफी अच्छे recover होंगे आज दो या तीन और patients को दिया जाएगा और इसके अलावा एक कोई private hospital है जिसने भी plasma therapy की है और उनका patient जो है वो बहुत serious हालत में था उसको अस्पताल से ही छुट्टी मिल गई है ICU से भी छुट्टी मिल गई है अस्पताल से भी छुट्टी मिल रही है शायद आज तो वो उसका भी अच्छा नतीज़ा आया है जैसे मैंने कहा अभी तक हमारे को limited trials के permission केंदर सरकार से मिली थी केंदर सरकार ने हमें ये permission दी थी कि आप केवल LNGP के serious patients के उपर plasma therapy ट्राई करिए और हमें नतीज़े बताईए फिर हम आपको बाकी दिल्ली की permission देंगे तो अगले दो-तिन दिन और हम trials करेंगे और उसके बाद next week हम लोग केंदर सरकार को पूरे दिल्ली के serious corona के patients को plasma therapy देने के लिए apply करेंगे कि पूरे दिल्ली के serious patients को plasma therapy देने की हमें इजाज़त दी जाए मुझे उमीद है कि वो भी जाज़त हमें जल्दी मिल जाएगी तो उसके बाद दिल्ली के किसी भी hospital के अंदर कोई भी corona का serious patient है उसको हम try कर पाएंगे उसको हम plasma therapy दे पाएंगे फिर से मैं कह दूँ यह initial नतीजे है अभी कोई हम यह ना सोचें कि इसका corona का इलाज मिल गया और ऐसा कोई initial नतीजे है initial नतीजे बहुत उतसा वर्दक हैं एक उमीद की किरन नजर आ रही है और मैं वैसे तो जिन्दगी उपर वाले के हाथ में हम हमेशा कहते हैं सभी doctors भी कहते हैं कि जिन्दगी उपर वाले के हाथ में हर doctor पूरी कोशिश करते हैं अपने मरीज को बचाने की तो लेकिन एक यह इतनी ऐसे समय में कि यह उत्सावर्दक ख़बर है हम सब लोगों के लिए जैसे डॉक्टर साब ने का इसमें सबसे एहम रोल डोनर का है जो अपना जो कोरोना से ठीक हो गया और वो आके अपना प्लाजमा डोनेट करता है तो जैसे डॉक्टर साब ने आप इदर से नली लगाते हैं इदर से आपका खून निकलता रहता है खून में से प्लेटलेट्स निकल जाते हैं और वो खून आपके शरीर में वापस डाल देते हैं तो प्लेटलेट्स निकालके खून आपके शरीर में वापस डाल देते हैं आपको कमजोरी भी नहाती इसी त इतने लोग अभी ठीक होके गई हैं उन सब लोगों से हाथ जोड़के निवेदन है कि आप अब दूसरे लोगों की जान बचा सकते हैं तो एक एक वेक्टी जो ठीक होके गया है उसकी जिम्मेदारी बनती है कि वो दूसरों के काम आए और जब मैं कह रहा हूं जान बचा सकत है तो एक्चली आप एक आदमी की जिन्दीगी बचाएंगे कई बार अगर आपके शरीर में प्लाजमा में एंटिबोडी जादा होती हैं तो एक आदमी से दो लोगों की जान बच जाती है या नॉमली एक आदमी से एक ही आदमी की जान बच जाती है कई बार एक आदमी से आप प्लीज किसी तरह की चिंता मत करें, सभी डॉक्टर जैसे सरीन साब ने कहा कि हम आपको किसी तरह की कोई हानी नहीं होने देंगे, हानी हो इनी सकती, बड़ा सिंपल सा प्रोसेस है, आप जरूर अपना ब्लड डोनेट कीजिए, प्लाजमा डोनेट कीजिए, ताकि हम इसके करोना की वज़े से मौत नहीं होनी चाहिए, किसी की भी हमारा पूरा प्रयास है इस देशा में, बहुत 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 श्यक्ति, थैंक्यू